हेलो फ्रेंड्स, मैं Nidhi, स्वागत है आपका मेरे चैनल jiwan ke rang Nidhi ke sang में। फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपके लिए एक यूजफुल सा वीडियो लेकर आई हूँ और वीडियो का टॉपिक आप देखकर ही समझ गए होंगे कि जी हाँ, अगर आपके चेहरे के दाग धब्बों से आप परेशान हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखें। तो जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो आपके चेहरे के दाग धब्बों वाली समस्या को हल कर देगा। और ये मैं कोई हवा में बात नहीं कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये मेरी खुद की एल्डर सिस्टर ने ये रेमेडी यूज़ की है और वाकई एक महीने के अंदर जो है वो इफ़ेक्ट दिखा है। सो फ्रेंड्स, मुझे लगा कि क्यों ना मैं भी आप लोगों के साथ इस रेमेडी को शेयर करूं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगी, वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आता है तो दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और मेरे नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के नए यूजफुल वीडियो मैं लाती रहती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो।
सो फ्रेंड्स, वो जादुई रेमेडी है चिया सीड्स। एक चम्मच चिया सीड्स लेना है आपको और उसमें आपको ऐड करने हैं करीब चार चम्मच पानी। पानी, सिंपल पानी आपको ऐड करना है। मतलब इतना पानी आपको ऐड करना है कि जो चिया सीड्स आपके हैं वो उसमें डूब जाएं। हिंदी में इसे सब्जा के बीज भी कहते हैं और ये आराम से पंसारी की दुकान पर और अब तो ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं। तो आप के पास अगर ना हो तो आप इस तरह बाज़ार से मंगा कर एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। आप इसे दस मिनट के लिए रख देंगे तो जो पानी होगा उसे चिया सीड्स जो है वो एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो एब्जॉर्ब करने के बाद इस तरह का दस मिनट के बाद रखने के बाद मुझे इस तरह का जेल फॉर्म में पेस्ट मिलेगा, आपको मिलेगा जैसे मुझे मिला है। लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा सा भुरभुरा हो रहा है, यानी इसमें जेल कम है, सूखा सा है। तो आप अपने अकॉर्डिंग, जैसे कि मुझे लग रहा है इसमें पानी कम है, नमी कम है, तो मैं इसमें एक चम्मच पानी और मिला देगी ताकि मॉइस्ट अच्छे से हो जाए, मॉइस्चर इसमें रहे। और अब इस तरह उंगली से ही प्रेस करके आप आराम से उसका पेस्ट बना लीजिए और इस पेस्ट को आपको जो है अपने फेस पर इफ़ेक्टेड एरिया में लगाना है। आप ज़्यादा आपको मतलब ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो आप इसे डेली लगाइए और बिलीव मी फ्रेंड्स, आपको रिज़ल्ट मिलेगा। सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ कि आपको कैसे लगाना है कि जो भी आपका इफ़ेक्टिव एरिया है वहाँ पर आपको इस तरह से लगा लेना है। और इफ़ेक्टिव एरिया में लगाने के बाद आपको इसे तीस मिनट तक रखना है। सूखने के बाद फिर पूरे फेस पर ऑल ओवर आप इसे रब कर लेंगे और दस मिनट बाद इसे धो लीजिएगा।
फ्रेंड्स, पूरे फेस पर अगर आप लगाएंगे तो ये क्या करता है, आपके फेस टोन को, स्किन टोन को लाइट करता है। तो स्किन टोन आपकी लाइट होगी तो आपके जो दाग धब्बे हैं वो और उभर कर दिखेंगे। इसलिए पहले ज़्यादा देर आपको अपने दाग धब्बों मतलब ब्राउन स्पॉट पर लगाना है। इससे क्या होगा, ब्राउन स्पॉट लाइट होगा और फिर आप बाकी दस मिनट में अपने पूरे फेस पर रब करेंगे। तो फ्रेंड्स, हाँ, मैंने आपको, मुझे लगा कि ये रेमेडी आपके साथ मुझे शेयर करनी चाहिए, क्योंकि अब मैं भी लगा रही हूँ तो मेरे फेस पे एक अलग सी शाइन आ गई है। ये देखिए मेरी सिस्टर हैं और इनके फेस पर इस तरह के ये दाग हो गए थे और इन्होंने वन मंथ तक इसे ये चिया सीड्स लगाया और अब देखिए now her skin is very clear and बहुत ही निखार आ गया है।
सो फ्रेंड्स, ये गुड वाइब्स का विच हेज़ल टोनर है। ये मेरा पर्सनली यूज़ किया हुआ प्रोडक्ट है फ्रेंड्स। और ये ये one M one twenty M L की बॉटल आती है, एम आर पी इसकी वन नाइन्टी फाइव। ये मैंने वैसे फ़्लिपकार्ट से मंगाया था, कितने का आया था ये मुझे अभी याद नहीं है। और अमेज़ोन में भी अवेलेबल है, मतलब ऑनलाइन भी आप मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें मो मतलब मेन है विच हेज़ल का एक्सट्रैक्ट। विच हेज़ल जो है वो एक ज, मतलब जड़ी बूटी कह सकते हैं, इसे होम्योपैथिक ड्रग्स में बहुत यूज़ करते हैं होम्योपैथिक में। और ये भी मैंने, मुझे किस कहीं मैंने देखा था तो मैंने यूज़ किया। फ्रेंड्स बिलीव मी, ये टोनर आपको दिन में दो बार लगाना है, मतलब सुबह और शाम को आप लगा सकते हैं। रात में जब आप लेटने जाएं, सारा फेस अपना अच्छे से क्लीन करके इस टोनर को कॉटन में लेकर आराम से अपने चेहरे पर लगा लें। आप बिलीव करेंगे अपने चेहरे पर अलग सी आपको शाइन मिलेगी। और दूसरा है कि आपका ऑयल जो है वो बिल्कुल ऑयल फ्री हो जाएगी आपकी स्किन। और जैसे होता है ना, oily skin वालों को समझ नहीं आता कि वो क्या यूज़ करें, क्योंकि उनकी स्किन स्किन जो है वो जल्दी ही स्टिकी हो जाती है। मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम थी। तो ये बहुत ही अच्छा टोनर है और ये कोई भी मतलब आ, ये मैं अपनी तरफ से आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स, ये कोई भी स्पॉन्सर प्रोडक्ट नहीं है। तो आप अगर ढूंढ रहे हैं कोई अच्छा सा टोनर या रात नाइट टाइम में लगाने के लिए, तो मेरे हिसाब से केवल ये टोनर सफिशिएंट होगा, कोई क्रीम नहीं लगानी है आपको, कुछ नहीं। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो मैं बात कर रही हूँ, मैं केवल ये टोनर लगाती हूँ और बिलीव मी फ्रेंड्स, मेरी स्किन जो है वो फेयर, मेरा कलर फेयर है और फेयर मतलब हो रहा है और साथ में स्किन मेरी शाइनी हो गई है। तो आप भी एक बार ये ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और एक प्रोडक्ट मैं आपको ये बताना चाह रही थी, तो ये this is about witch hazel toner. Thank you.